Hello everyone, this is Rohit Kashyap. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे at least more than sixty literary terms. अगर आप UP tgt pgt English की तैयारी कर रहे हैं या English लिटरेचर से रिलेटेड किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। चलिए मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, शुरू करते हैं। जैसे आप यहाँ सबसे पहले ही देखेंगे literary terms से मैंने एक, एक स्लाइड तैयार कर रखी है आपके लिए और मैंने यहाँ पर कुछ literary terms लिख कर रखे हुए हैं, ठीक है। तो नंबर वन आप देखेंगे कर्टन रेजर, इसका मतलब क्या होता है, a short play before the main play, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। ड्रामेटिक मोनोलॉग, ड्रामेटिक मोनोलॉग को दोस्तों एक पर्सोना पोएम भी कहते हैं। एन एक्लॉग, ये क्या होता है, एक पेस्ट्रल पोएम होती है, ठीक है। पोएटिक जस्टिस, ये क्या होता है, the idea that good are rewarded and evil punishment. तो ये पोएटिक जस्टिस क्या होता है, जिन लोगों ने अगर कोई अच्छा काम किया है तो उनको भाई रिवॉर्ड मिलेगा, जिन्होंने कोई गलत काम किया है तो उसको पनिशमेंट भी मिलेगा, ठीक है। इसको कॉइन किया था दोस्तों इस टर्म को थॉमस राइमर ने, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे स्प्रंग रिदम, इसको इन्वेंट किया था जी एम हॉपकिंस ने। मेटाफिजिकल पोइट्स, दोस्तों पहली बार इसको यूज़ किया था डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने। यहाँ पर शॉर्ट में लिखा हुआ है डॉक्टर जॉनसन, बट इसका आ, पूरा नाम है इनका डॉक्टर सैमुअल जॉनसन, ठीक है। मास्टर ऑफ ड्रामेटिक मोनोलॉग, तो मास्टर ऑफ ड्रामेटिक मोनोलॉग किसको बोला जाता है दोस्तों, रॉबर्ट ब्राउनिंग को। अगर दोस्तों आपको नहीं पता है ड्रामेटिक मोनोलॉग क्या होता है तो इस पर मैंने एक कंप्लीट वीडियो बना रखी है, आप चैनल पर जाइए और आप वहाँ पर जाकर इसको सर्च कीजिए और हमारी वीडियो देखिए, आपको कंप्लीट पता चल जाएगा कि ड्रामेटिक मोनोलॉग क्या होता है, ठीक है। वर्स लिब्रे दोस्तों एक फ्रेंच टर्म होता है, इसका मतलब होता है an open open form of poetry, ठीक है। इसको फ्री वर्स भी हम कहते हैं। ओरिजिनेटर ऑफ डिकंस्ट्रक्शन, तो इसके हैं जैक्स डेरिडा। इनफॉर्मल ऐसे, तो इनफॉर्मल ऐसे को हम कहते हैं दोस्तों स्कॉलरली ऐसे, ठीक है। पैरानिमी, ये एक टर्म होता है, इसमें दोस्तों क्या होता है, स्पेलिंग डिफरेंट होंगी, मीनिंग डिफरेंट होगा, बट साउंड सेम होगा, प्रोनाउंसिएशन सेम होगा। जैसे बर्थ एक हमारी सीट होती है, जैसे आप कभी ट्रेन वगैरह में सफ़र करने जाते हैं तो आपको मिलता है ना ये बर्थ हमारा, ये बर्थ हमारा है, तो एक उस सीट को भी कहते हैं। एक बर्थ होता है दोस्तों जन्म, ठीक है। दोनों की स्पेलिंग आप देखेंगे बी ई आर टी एच और एक B I R T H, spelling दोनों की डिफरेंट है बट प्रोनाउंसिएशन सेम है और मीनिंग भी अलग अलग है, ठीक है। तो इसको कहते हैं पैरोनीम। मुझे लगता है थोड़ी सी स्पेलिंग आप थोड़ी सी यहाँ देख लेना इलेवन नंबर की, ठीक है दोस्तों। मुझे थोड़ा सा डाउट लग रहा है पैरोनीम, ठीक है, आप देख लेना स्पेलिंग ज़रा सर्च कर लेना, ठीक है। नेगेटिव, हाँ इलेवन नंबर में आपको बता रहा था, हाँ ठीक है। तो बर्थ, बर्थ स्पेलिंग दोस्तों डिफरेंट है, मीनिंग डिफरेंट होता है, लेकिन साउंड सेम होता है, उसको कहते हैं पैरोनीम, ठीक है। थोड़ा सा मुझे डाउट लग रहा है, अब एक बार सर्च कर लेना। नेगेटिव कैपेबिलिटी, इसको दोस्तों कॉइन किया था जॉन कीट्स ने, ठीक है। टर्न कोट, इसका मतलब क्या होता है? A man who changes his opinions, मतलब एक ऐसा इंसान जो अपनी ओपिनियन बदलता रहता है या चेंज करता रहता है, चेंज कर देता है, ठीक है। तो उसका मतलब क्या होता है? अ टर्न कोट, इसका यही मतलब है, ठीक है। ऐसे ऐसे देखिए, ऐसा ये लिखा है E double S A I E, इसका मतलब होता है जो हम आज हम लोग पढ़ते हैं E double S A Y, इसका मतलब होता है टू ट्राई, ठीक है। बेथोस दोस्तों क्या होता है? First used by, sorry, first coined by Alexander Pope in his essay Peribathos, ठीक है। ये एक टर्म है बेथोस जिसको पहली बार यूज़ किया था या कॉइन किया था किसने? अलेक्जेंडर पोप ने अपने एक ऐसे में जिसका नाम है पेरीबेथोस, ठीक है। द पोइट्स पोइट, दोस्तों पोइट्स पोइट यानी पोइट का पोइट किसको बोला जाता है? एडमंड स्पेंसर को। बीट राइटर्स, देखिए नई यहाँ आया बीट राइटर्स, तो बीट राइटर्स किसको बोलते हैं? जो लोग नाइनटीन फिफ्टीज़ में लिखते थे उनको हम बीट राइटर्स बोलते हैं। ऐसा क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो ये सारे ही टर्म आपके इंपॉर्टेंट हैं, तो आप चाहें तो वीडियो पॉज करके लिखते जाइए या स्क्रीनशॉट लेते जाइए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। बिकॉलिक, ये दोस्तों कौन होते हैं? The poets who wrote pastoral poetry, ऐसे पोइट्स जो पेस्टोरल पोएम लिखते हैं उनको हम क्या कहते हैं? बिकॉलिक, ठीक है। तो ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में भी दोस्तों आपका आ सकता है, ठीक है। तो आप इसको आ, आपको ध्यान रखना है। बिकॉलिक क्या होता है? The poets who wrote pastoral poetry, ठीक है दोस्तों। पैराबल क्या होता है? ये तो बहुत ही फेमस टर्म है, ये आपने अक्सर आप लोगों ने सुना होगा। A brief tale illustrating some moral, मतलब एक ऐसी स्टोरी होती है छोटी सी जिसमें कोई ना कोई मॉरल आपको मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे पेंडोरास बॉक्स, इसका क्या मतलब होता है? A process that once begun creates many complicated problems. मतलब क्या होता है? ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जो एक बार शुरू हो जाए तो बस प्रॉब्लम्स की जड़ी लगा देता है, यानी प्रॉब्लम्स बढ़ाता ही रहता है। चलिए आगे देखते हैं। एन एपिक, एपिक को दोस्तों और क्या बोलते हैं? एलिजियाक, ठीक है। अगर देखिए कोई प्रोनाउंसिएशन में अंतर है वो आप अपने हिसाब से देख लीजिए, बट मैंने यहाँ पर आपके लिए स्लाइड तैयार कर दिया है। एक और देखते हैं, जेस्ट, जेस्टॉल्ट या गेस्टॉल्ट आप बोल सकते हैं इसको, इसका मतलब होता है unified whole. Father of imagism किसको बोला जाता है? थॉमस अर्नेस्ट ह्यूम, इनका आपको नाम शॉर्ट में भी देखने को मिल सकता है, टी ई ह्यूम करके भी मिल सकता है। एस्थेटिक मूवमेंट, इसके पायनियर हैं दोस्तों वॉल्टर पीटर। ईगोटिस्टिकल सबलाइम, इसको दोस्तों कॉइन किया है जॉन कीट्स ने। I think ये पहले भी आ चुका है, अभी मैंने शायद देखा ऊपर। प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म दोस्तों इसको कॉइन किया है आई ए रिचर्ड ने। कैथार्सिस क्या होता है? Purification of emotion of pity and fear.
चलिए आगे देखें। प्रोलेटेरियन नोबल, इनको हम कहते हैं वर्किंग क्लास नोबल, ठीक है। तो इधर से ही पूछा जा, पूछा जा सकता है कि वर्किंग क्लास नोबल कौन से होते हैं, और इधर से ही पूछा जा सकता है कि प्रोलेटेरियन नोबल कौन से होते हैं, ठीक है दोस्तों। रीडर रिस्पॉन्स क्रिटिसिज्म एसोसिएटेड है स्टैनले फिश से, ठीक है, आप ध्यान रखना है। Victorian compromises first used by G K Chesterton, ठीक है। तो ये विक्टोरियन कॉम्प्रोमाइजेस इसको पहली बार यूज़ किया था जी के चेस्टरटन, ठीक है, ये आप देख लेना, Chesterton, sorry I am sorry, ठीक है। पैथेटिक फैलेसी इसको इन्वेंट किया था दोस्तों जॉन रस्किन ने 1856 में। सेकेंडरी एपिक किसको बोला जाता है? एनीट को, ठीक है। कैथार्सिस एक बार फिर से आ गया है, अलग-अलग करके डेफिनेशन इसकी दी जाती है एग्जाम्स में, तो उसका आपको ध्यान रखना है। कैथार्सिस क्या होता है? Refers to the effect of tragedy on the human heart, is the purification and purification of emotion. This word is taken from medicine. तो ये कैथार्सिस है, ये एक शब्द है मेडिसिन, उससे लिया गया है, ठीक है दोस्तों। और ये क्या करता है, ये मतलब जो भी ट्रेजेडी कोई भी प्ले वगैरह चल रहा होता है तो उसकी जो फीलिंग्स हैं और जो ट्रेजेडी की फीलिंग्स है वो ह्यूमन के हार्ट में जो फीलिंग्स आती हैं, ठीक है, तो उसको हम कैथार्सिस कहते हैं। मतलब जो उसको फील कराता है, जो ट्रेजेडी ऊपर है वही फीलिंग्स जो लोग वहाँ पर बैठे हुए देख रहे होते हैं उसको फील कराता है, या जो फील करते हैं उसी फीलिंग्स को हम लोग कैथार्सिस कहते हैं। लिखा हुआ है refers to the effect of tragedy on the human heart, यानी जो ट्रेजेडी है उसका इफेक्ट ह्यूमन के हार्ट पर क्या पड़ रहा है, ठीक है, तो वही आपका कैथार्सिस होगा। फ्लैशली स्कूल ऑफ poetry, ये है डीजी रोस्टी से रिलेटेड, ठीक है। Romantic term first use by Frederick Silge, Silge जो भी हैं, आप इनका प्रोनाउंसिएशन देख लेना, अजीब सा नाम है। हैरो कपलेट दोस्तों, सॉरी हैरो क्वाट्रेन कहते हैं, फोर लाइन का स्टेंजा है और आयम्बिक पेंटामीटर में ये लिखा जाता है। अगर आपको नहीं पता कि आयम्बिक पेंटामीटर क्या होता है तो इस पर भी मैंने वीडियो बना दी है, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं, ठीक है। बिल्डंग्स रोमन दोस्तों, इसका मतलब होता है development of novel. Historical novel begin in romantic period, तो जो हिस्टोरिकल नोवेल है शुरू हुए थे रोमांटिक पीरियड में, ठीक है। कैंपस नोवेल, इसको हम एकेडमिक नोवेल भी कहते हैं और ये एसोसिएट है हमारे किंग्सले एमएस से, ठीक है। Symbolist movement was influenced by Edgar Allan Poe. तो बहुत ही सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, आप इनको ध्यान रखेंगे सभी लोग, ठीक है। आगे देखते हैं अमेरिकन रेनेसा। अमेरिकन रेनेसा, हाँ, first use by F O Mathieson, ठीक है, F O Mathieson. Ottava rima introduced by Thomas White. तो ओटावा रीमा कोई एक फॉर्म ऑफ स्टैंजा होती है, ठीक है दोस्तों, तो इसको इंट्रोड्यूस किया था थॉमस वाइट ने।
आगे देखेंगे सभी लोग। हाँ, एम्बिगिटी क्या होता है? A statement which may contain two और मोर मीनिंग। तो एम्बिगिटी दोस्तों क्या होता है? एक ऐसी स्टेटमेंट होती है, आ, जिसके दो से या दो या दो से ज़्यादा मीनिंग होते हैं, ठीक है दोस्तों। एंटीथीसिस क्या होता है? Two opposite ideas are put together, यानी दो अपोजिट आइडिया होंगे वो एक साथ आ रहे होंगे तो उसको हम कहते हैं antithesis. Morning star of Renaissance किसको बोला जाता है दोस्तों? जेफ्रे चौसर को, ठीक है। आगे देखेंगे queen of crime Agatha, Agatha Christie को बोला जाता है क्वीन ऑफ क्राइम। ये बहुत नंबर 46 आप ध्यान से देखेंगे। The Pulitzer Prize is awarded by Columbia University, यानी जो पुलित्जर प्राइज आप लोगों ने देखा होगा जो मिलता है राइटर्स को, वो कोलंबिया यूनिवर्सिटी न्यूयॉर्क देती है in the memory of Joseph Pulitzer, ठीक है। जोसेफ पुलित्जर की मेमोरी में ये, आ, प्र-, पुलित्जर प्राइज़ दिया जाता है। 1917 से ये प्राइज़ अमेरिका में दिया जा रहा है और ये दिया जाता है जर्नलिज्म के लिए और लिटरेचर के लिए, ठीक है। Historical novel began in the romantic period, ये शायद ऊपर भी अभी आ चुका था। एपिफेनी क्या होता है दोस्तों? Manifestation of God's presence. Anecdote क्या होता है? A short account of real incident और अ पर्सन, ठीक है, एनेक्डोट। आगे देखेंगे, ठीक है, हाँ आगे देखते हैं, नंबर 50 देखेंगे। हाँ, इनक्यूनेबल या जो भी आप प्रोनाउंसिएशन इसका देख लेना, तो ये ऐसी बुक्स होती हैं, बुक्स होती हैं दोस्तों जो पब्लिश हुई थी 1501 से पहले, उनको हम बोलते हैं इनक्यूनेबुला या इनक्यूनेबल, ठीक है। Conceit and wit are the features of metaphysical poetry, ठीक है। तो ऐसा पूछ लिया जा सकता है कि मेटाफिजिकल पोएट्री के क्या क्या फीचर्स हैं, तो आपको उसका बताना पड़ेगा conceit and wit. Ballad, a ballad stanza has 4 lines, यानी जो बैलेड होती है उसमें स्टेंजाज होते हैं, उसमें चार चार लाइन होती हैं। Classical tragedy was a form of drama, ठीक है। तो जो क्लासिकल ट्रेजेडी, आ, आप लोगों ने सभी ने पढ़ा होगा, ट्रेजेडी पढ़ते हैं तो इसको हम एक, आ, ड्रामा की ही फॉर्म होती है, ठीक है दोस्तों। पेरीफ्रेजेस, ये क्या होता है दोस्तों? सर्क्यूमलोक्यूशन और टॉकिंग अराउंड, ठीक है, उसको हम कहते हैं पेरीफ्रेसेस। एक और देखते हैं नंबर 55, प्रोलैप्सिस, ये क्या होता है? A future event is presumed to have already occurred, मतलब एक ऐसा इवेंट जो पहले ही हो चुका हो, फ्यूचर इवेंट हो, ठीक है, Pre-, presumed to have already occurred. एक और देखते हैं chiasmus, two or more clauses are related through a reversal of structures to make a larger point, यानी दो या दो से ज़्यादा क्लॉजेस, ठीक है, जो एक दूसरे से, अ, रिलेट रखते हों किसी एक स्ट्रक्चर के थ्रू और जो एक लार्ज पॉइंट बना रहे हों, ठीक है।
मतलब एक कोई लार्ज बात बता रहे हो, कोई बड़ा मीनिंग कोई बता रहे हो, ठीक है। चलिए, अपोजिट ऑफ हाइपरबोल उसको कहते हैं मॉइजेस या अंडरस्टेटमेंट, ठीक है। हाइपरबोल का अपोजिट आ सकता है ये। और देखेंगे, हाँ यस, पैरानोमेजिया, ये क्या होता है? प्ले अपॉन वर्ड्स और अ पन, यानी एक फिगर ऑफ स्पीच आप लोगों ने अक्सर पढ़ी होगी, पन एक फिगर ऑफ स्पीच होती है, उसको हम पैरानोमेजिया भी कहते हैं, ठीक है। एक और देखते हैं, यस, मेलाप्रोपिज्म, ये क्या होता है दोस्तों? The mistaken use of similar sounding words, मतलब क्या होता है, आ, कोई ऐसा शब्द होता है जिसको हम बोलते हैं तो वह, वह शब्द सेम वर्ड ना बोलकर हम उसके अलावा कोई दूसरा शब्द कह देते हैं, तो वही हमारा मेलाप्रोपिज्म होता है। जैसे मान लीजिए पाइनएप्पल हमें बोलना है तो पाइनएप्पल की जगह हम बोल सकते हैं पोलाइटनेस, या पोलाइटनेस की जगह हम पाइनएप्पल बोल जाएँ, ठीक है। तो यही हमारा क्या होता है, मेलाप्रोपिज्म, ठीक है। मतलब एक शब्द जो हम बोल रहे हैं वो ना बोलकर उसके जैसा दूसरा कोई शब्द बोलते हैं, वही हमारा मेलाप्रोपिज्म होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। स्पूनरिज्म, ये क्या होता, क्या होता है दोस्तों? एन एरर इन स्पीच, यानी अगर आप कोई स्पीच दे रहे हैं उसमें कोई गलती हो जाती है तो उसको हम क्या कहते हैं, स्पूनरिज्म, ठीक है। पैराडॉक्स क्या होता है? Statement that is self contradictory because it often contains two statements that are both true, ठीक है। आगे देखते हैं नंबर 61, सिंकडॉक्च, इसको दोस्तों क्या कहते हैं? A part is made to represent the whole, मतलब एक, एक सिंगल पार्ट जो पूरे, आ, सभी चीज़ों की बात करता हो या किसी टीम की या किसी की भी, तो उसको हम कहते हैं सिंकडॉक्च। कोलाज एंड असेंबलेंस, ठीक है। कंसीट, कंसीट क्या होता है? And elaborate parallel between two seemingly dissimilar objects और आइडियाज़। ये यहाँ पर दोस्तों एंड लिख गया है, ये एंड शुरू में ही, तो आप इसको एन समझें, ठीक है, एंड नहीं है, एन होगा। तो an elaborate parallel between two seemingly dissimilar objects और आइडियाज़। चलिए आगे देखते हैं 64, अंडरस्टेटमेंट्स, तो क्या होता है? Statement that says less than what is meant, ठीक है। एक और देखते हैं, एक और देखते हैं एपिग्राम क्या होता है? इज अ पिटी, पिटी लिख गया है दोस्तों, स्पेलिंग अगर कहीं थोड़ी बहुत हो तो आप ज़रा चेक कर लेना, मुझे थोड़ा सा डाउट है। Is a pity saying और remark expressing an idea in a clever और अमेजिंग वे, ठीक है। आगे देखते हैं सिक्सटी सिक्स एम्बिगिटी क्या होता है? Statement which may contain two or more meaning. एक ऐसी, ये शायद ऊपर दोस्तों मैं पहले ही बता चुका हूँ, ये रिपीट है। तो ये थी आज की हमारी स्लाइड। दोस्तों मैंने इसको एक्सप्लेन नहीं किया है, बहुत सारे टर्म्स हैं ये, सिक्सटी सिक्स हैं तो सिक्सटी फाइव मानेंगे क्योंकि ये ऑलरेडी एक आ, मैंने ऊपर ही एक्सप्लेन आ, बता दिया था आपको, इनको मैंने एक्सप्लेन नहीं किया है। एक्सप्लेन दोस्तों अगर मैं करता तो ये बहुत बड़ी वीडियो हो जाती, वैसे ही ये लगभग पंद्रह मिनट की वीडियो हो चुकी है। तो सिक्सटी फाइव ये literary terms हैं, तो आप चाहें तो इनको रट लीजिए। अगर आ, इनका एक्सप्लेनेशन चाहिए दोस्तों तो वो तो मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो ये सारे आपके टर्म्स हैं, सिक्सटी फाइव टर्म्स मैंने ये आपको बता दी हैं। यूपी tgt pgt के लिए आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए ज़रूरी हेल्प करेगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.